दोस्तों बॉलिवर्ट के दबंग खान यानि कि सर्मान खान के गुस्सेल व्यवहार के बारे में तो सभी जानते हैं और उन्हें कितनी जल्दी गुस्सा आता है इससे भी पूरी दुनिया वाकिफ है बॉलिवर्ट में भी ऐसे कहीं किस्से हुए है जब लोगों के उपर सल्मान खान का गुस्सा उतरा है और गुस्से में कहीं बार सल्मान खान ने कहीं आक्टर्स और अक्ट्रिसेश पर हाथ भी उठा दिया है आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि आखिर वो कौन से आक्टर, डिरेक्टर या प्रेडियूसर है जिनको सल्मान खान के गुस्से का सामना करना पड़ा है सबसे पहले बात करेंगे सल्मान खान की एक्स गर्ल्फरिंड एश्वर्या राय की सल्मान और एश्वर्या राय की बीच ब्रेक अप हुए हाला कि आज बहुत समय बीच चुका है और एश्वर्या अपना खुशाल वैवाहिक जीवन अभिशेक बच्चन के साथ बिता रही है लेकिन साल 2002 में जब सल्मान ने एक इंटरव्यू दिया था तो सल्मान ने बताया था कि उन्होंने एश्वर्या के साथ मार पीट नहीं की उस समय चर्चा थी कि सल्मान ने एश्वर्या के फ्लाक पर जाकर काफी हंगामा किया था और तब वो नशे में थे और एश्वर्या से बाहर आने की जिद कर रहे थे एश्वर्या बाहर निकली तो उन्होंने उन पर हात उठा दिया उस समय एश्वर्या राय ने अपने कई इंटर्व्यूस में इस बात का खुलासा किया था कि सल्मान खान के गुसेल व्यवार और उनके हिंसक व्यवार और मार पीट की वजह से ही उनका रिश्टा खत्म हुआ था वहीं सल्मान ने एक इंटर्व्यू में ये भी कहा था कि उन्होंने आज तक किसी को नहीं मारा जब गुसा होते हैं तो वो खुद का सिर्व दीवार पर मारते हैं लेकिन किसी और को नहीं पीटते लेकिन वहीं अगर डाइरेक्टर सुभाश घाई की बात करें तो इस बात को तो खुद सलमान ने भी कबूल किया है कि उन्होंने सुभाश घाई के ऊपर हाथ उठाया था दरसल बात ये थी कि एश्वर्या सुभाश घाई की फिल्म ताल में काम कर रही थी और सलमान नहीं चाहते थे कि एश्वर्या सुभाश घाई के साथ काम करें और इसी के चलते एक पार्टी के दौरान सुभाश घाई के ऊपर सलमान खान ने हाथ उठा दिया था सल्मान का कहना था कि सुभाज घई ने उन्हें गुसा दिलाय था उन्होंने मेरी गर्दन पकर ली थी मुझे चम्मच से मारा था और प्लेट मालने के लिए उठा ली थी तो मैंने भी गुसे में उन्हें थपड जड़ दिया लेकिन अगले ही दिन मैंने माफी मांग ली थी और दोस्तों आपको बता दें कि बात में सलमान खान ने सुभाज गई के साथ फिल्म युवराज में भी काम किया था वहीं अगर बात करें बॉलिवर्ड में प्ले बॉय के नाम से मशूर रनबीर कपूर की तो रनबीर कपूर के उपर भी सलमान खान हाथ उठा चुके है ये घटना तब की थी जब रनबीर कपूर ने फिल्म इंडस्ट्री बे कदम भी नहीं रखा था वो एक नाइट कलब में पाटी कर रहे थे सलमान भी वहाँ पर मौजूद थे रनबीर को सलमान जानते भी नहीं थे लेकिन इन दोनों के बीच कुछ ऐसी जड़प हुई कि सलमान ने गुस्से में रनबीर को ठपड मार दिया रनबीर जब घर पहुँचे तो बात रिशी कपूर तक पहुँची रिशी कपूर के जरिये ये बात सल्मान खान के पिता सलीम खान तक पहुँची तब सलीम खान सल्मान पर बहुत नाराज हुए और सल्मान को फटकार लगाई और तुरंत रन्बीर और रिशी कपूर से माफी मांगने को कहा और इसी के चलते सलमान खान ने रिशी कपूर से माफी भी मांगी थी इनके अलावा आपको बता दें कि सलमान खान और सतीश कोशिक के बीच भी कुछ ऐसा ही वाक्या सामने आया था सल्मान खान ने फिल्म तेरे नाम के सेट पर डारेक्टर सतीश खोशिक को भी तमाचा जर दिया था लेकिन इसके पीछे की वजह क्या थी ये आज तक किसी को पता नहीं चल पाई है अब अगर बात करें एश्वर्या राय के बाद सल्मान खान की एक्स गर्ल्फरेंड काटरीना कैफ की तो एश्वर्या के बाद सल्मान एक्स गर्ल्फरेंड काटरीना कैफ पर भी हात उठा चुके है मीडिया में आई खबरों की माने तो सलमान खान और कट्रीना कैफ के ब्रेक अप की वज़ह यही थी कि सलमान बहुत ही गुस्सेल व्यभार और हाथा भाई करने वाले इनसान थे और एक दिन ऐसे ही गुस्से में उन्होंने कट्रीना कैफ के उपर हाथ उठा दिया था जिस वज़ह से कट्रीना ने उनसे अपने सारे रिष्टे खत्म कर लिये थे दोस्तो सलमान खान का गुस्सा कितना है ये तो सभी जानते हैं और सलमान जब किसी से गुस्सा हो जाते हैं तो वो उनको आसानी से माव भी नहीं करते हैं बॉलिवुड में ऐसे कई सितारे हैं जिन से सलमान खान बहुत नाराज़ ठैते हैं उसी लिस्ट में विवेको बिरॉय, जौन अब्राहम, शारुक खान और शाहित कपूर के नाम भी शामिल है लेकिन शारुक और सलमान की दोस्ती तो अब वापस से हो चुकी है पर इस दुश्मनी को दोस्ती में बदलने में भी काफी सान लग गए तो दोस्तों क्या आपको भी लगता है कि सलमान खान को अपने गुसे पर कंट्रोल करना चाहिए आप अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेर करना ना भूले साथ ही बॉलिवड इंडस्ट्री से जुड़ी और भी ऐसी ही मसालेदार खबरें देखने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें फिर मिलूंगी बॉलिवड की एक और ऐसी ही चटपटी खबर के साथ तब तक के लिए बाई बाई